नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कि यहाँ पे देखिए Illustrator में कोई भी cartoon को कैसे क्रिएट करते हैं। जब आप फ्री पिक से कोई भी कैरेक्टर को डाउनलोड करते हैं और उसको कैसे सेटिंग करते हैं, मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे। और आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि हम उसको Animate CC में कैसे इंपोर्ट करते हैं और उसको लेयर वाइज कैसे अरेंज करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने इस फाइल को क्या किया हूँ कि यहाँ पे सेव कर रखा हूँ एआई फाइल में। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखें, ईपीएस में मत सेव करना, ईपीएस इंपोर्ट नहीं होता है। आप एआई की फाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं। मैंने आप यहाँ पे देख सकते हैं एआई की फाइल को बनाया हूँ और इसको क्या करते हैं हम यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे। तो क्या करते हैं, यहाँ से डायरेक्ट उठा के यहाँ पे छोड़ देते हैं। यहाँ पे जब हमने छोड़े तो देखिए यहाँ पे ये लेयर आ रहा है, जो हर किसी का लेयर यहाँ पे बना हुआ है। लेकिन इससे हम यहाँ के लेयर के अकॉर्डिंग हम सेट नहीं करेंगे, हम अपना लेयर जो है खुद से क्रिएट करेंगे वन बाय वन करके। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, इंपोर्ट पे क्लिक करते हैं। जो ही हमने इंपोर्ट पे क्लिक किया, आप देखिए ये हमारा कैरेक्टर आ गया और यहाँ पे देखें तो सिर्फ एक लेयर बना हुआ। तो हम क्या करते हैं, इसको डिवाइड करेंगे। अगर यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है, राइट बटन क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ऑप्शन है डिस्ट्रीब्यूट टू लेयर। लेकिन इसमें क्या होता है कि बहुत सारा लेयर हम जो चाहते हैं उस टाइप से नहीं बन पाएगा, तो हम इसको वन बाय वन करके क्रिएट करेंगे। देखते हैं कैसे करते हैं। तो मैं सबसे पहले जो है ये हेड को क्या करता हूँ, कॉपी करता हूँ और यहाँ से एक लेयर क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ये हमारा हेड जो है अलग हो गया है, देख सकते हैं। और इसको राइट बटन क्लिक करके कन्वर्ट टू सिंबल कर देते हैं, ठीक है। और इसका नाम हम क्या करते हैं, हेड रख देते हैं। तो ये हमारा जो है एक हेड पार्ट अलग हो गया। और इसको हम क्या करेंगे, जो इस पे हम क्लिक करते हैं और ये जो पॉइंटर है इस पॉइंटर को हम नीचे सेट कर लेंगे। जब एनिमेशन करेंगे तो उस समय हमें सही से एनिमेश हो, जैसे देखिए इस टाइप से जो है ये घूम सके। तो इसको मैं यहाँ पे रखते हैं, यहाँ पे रखते हैं, जो कि इस टाइप से घूम सके इसको। और इसको मैं थोड़ा सा और नीचे रखता हूँ, यहाँ पे रख देता हूँ। ये हो गया। उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ से मैं इसको, ये देखिए पूरा वन पार्ट में बना हुआ है, चाहे तो वन पार्ट में भी कर सकते हैं या दो पार्ट में करें। तो मैं इसको क्या करता हूँ, डबल क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखें तो सभी अलग-अलग बना हुआ है। तो मैं क्या करता हूँ, पहले इसको मैं ऊपर वाले को कॉपी करता हूँ, यहाँ से कट कर लेता हूँ और एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं यहाँ पे। और इसको राइट बटन क्लिक करके कन्वर्ट टू सिंबल पे क्लिक कर देते हैं और इसका क्या नाम देते हैं, यहाँ पे राइट हेड लेफ्ट हैंड टॉप या आर्म कर सकते हैं, left hand arm, left arm कर देते हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, जो ये पॉइंटर है हम इसको पॉइंटर को भी सेट करते जाएंगे कि जब हम एनिमेशन करेंगे तो उस समय इशू ना हो। इसको यहाँ पे रख दिए। अब क्या करेंगे, इस पर क्लिक करते हैं डबल और ये पार्ट को हम फिर से कट करते हैं और यहाँ से मैं नए लेयर बनाते हैं और पेस्ट कर देते हैं। और इस बार हम इसको यहाँ पे रखते हैं और इस पर यहाँ से आउटलाइन कर देते हैं और इसको मैं सही से सेट कर देता हूँ इस टाइप से। और इस पॉइंटर को हम यहाँ रखते हैं। हम बिल्कुल एनिमेशन के लिए भी सेट करते जा रहे हैं जो कि एनिमेशन में प्रॉब्लम ना हो। और इसको हम देते हैं लेफ्ट हैंड, ठीक है, लेफ्ट हैंड हो गया। और ये जो है इसको हम, ये जो यहाँ पे है इसको भी कट करते हैं और यहाँ से पेस्ट कर देते हैं और इसको हम लेफ्ट हैंड थंबनेल, ओके। अब इसको भी हम सेट कर लेते हैं। यहाँ पे आउटलाइन पे क्लिक करते हैं और इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ और इसका जो पॉइंटर है इस पॉइंटर को इसके बीच में रखते हैं। इस टाइप से हमारा एक हाथ जो है यहाँ से क्रिएट हो गया है। अब इसी टाइप से इसके राइट डबल क्लिक करते हैं और इसको कॉपी करते हैं, यहाँ से इसको कट करते हैं, कॉपी नहीं कट करेंगे, और न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और पेस्ट कर देते हैं और राइट बटन क्लिक करके कन्वर्ट टू सिंबल कर देते हैं और इसको मैं करता हूँ राइट आर्म। ये यहाँ पे हो गया। इसको भी हम, इसको या पॉइंटर को हम यहाँ रखते हैं और इस पॉइंटर को मैं यहाँ पे सेट करता हूँ। इसको जो है हम नीचे कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से इसको हम करेंगे, इसको कॉपी करते हैं, कट करेंगे, न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और पेस्ट यहाँ पे राइट हैंड, और इसको भी कट करते हैं यहाँ से। इसका नाम है Right hand thumbnail, okay press करते हैं और इसको हम फिर से आउटलाइन पे क्लिक करते हैं और इसको हम सेट कर लेते हैं सही से यहाँ से, और इसका पॉइंटर जो है हम यहाँ रखते हैं। इसी टाइप से इसको भी हम यहाँ पे रखते हैं और इसका पॉइंटर हम यहाँ पे सेट करते हैं। उसके बाद देखिए इसको जो है बॉडी को कॉपी करते हैं, इस बॉडी को, और इसके साथ में हम गले को भी कॉपी कर लेते हैं, कट करते हैं और यहाँ से मैं न्यू लेयर क्रिएट किया और पेस्ट कर देता हूँ और इसको जो है बॉडी रख देते हैं नाम बॉडी, और बॉडी को हम क्या करते हैं, ये जो हाथ है इसको मैं क्या करता हूँ, राइट लेफ्ट आर्म को मैं नीचे कर देता हूँ बॉडी के नीचे, और इसको मैं यहाँ पे रखते हैं। इसको भी मैं थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे इस टाइप से सेट हो गया। तो हम क्या करेंगे, उसी टाइप से हम लेग को भी सेट करेंगे। तो मैं थोड़ा सा स्पीड अप कर देता हूँ वीडियो को, इसी टाइप से हम सेट करेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सभी को हमने लेयर वाइज में अलग-अलग कर लिया। अब इसमें से जो है आप हेड पार्ट में अगर आई को एनिमेट करना चाहते हैं तो आई को अलग से इसके अंदर जाके आपको यहाँ पे लेयर बनाना पड़ेगा। मैंने पीछे के वीडियो में दिखाए थे कि कैसे हम आई को क्रिएट करते हैं या इसके जो lips का सिंक्रोनाइज करते हैं, वो सेम ही प्रोसेस होगा। आपको इस यहाँ पे लेयर अलग-अलग बनाना पड़ेगा। तो मैं सिर्फ यहाँ पे जो है सभी को अलग-अलग करके लाया हूँ और आई और जो माउथ का इम्प्रेशन करना चाहते हैं तो मैंने पीछे वीडियो में दिखा रखा हूँ कि कैसे हम इसको जो है सही से अरेंज करते हैं। तो हमने क्या किया, यहाँ पे सारे बॉडी पार्ट को अलग-अलग कर लिए। यहाँ पे इसमें दोस्तों एक चीज़ मुझे यहाँ पे एडिट करना पड़ेगा कि इसका जो है हमने जब Illustrator में काम किया तो ये राउंड में होना चाहिए, मैंने किया नहीं था। तो हम इसको क्या करते हैं, यहीं पे राउंड में कर लेते हैं। तो कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आ गए। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको हम अलग क्लिक करते हैं और इसको लेते हैं और यहाँ से हम आप इसको इस टाइप से चेंज कर सकते हैं। ए प्रेस करते हैं और इसको मैं कुछ इस टाइप से राउंड कर देता हूँ जो कि आउट ना हो। तो इस टाइप से हमने इसको राउंड कर दिया। इसी टाइप से इसके अंदर भी हम जाते हैं और यहाँ पे डबल क्लिक करते हैं और इसको मैं यहाँ से राउंड कर देता हूँ कि जब हम एनिमेशन करेंगे तो ये आउट नहीं होना चाहिए। यहाँ पे कर दिया। इसको मैं थोड़ा सा इस टाइप से हमारा जो है बिल्कुल परफेक्ट तैयार है एनिमेशन के लिए। आप इसको किसी भी तरह के एनिमेशन कर सकते हैं। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको दिखाऊंगा कैसे Rigging करते हैं और आगे हम इस पे जो है फ्रंट वॉक भी करके आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.